आपका स्वागत है द रणवीर शो क्लिप्स में। बस देखते रहो और सीखते रहो। सर, diabetes डेटा के अकॉर्डिंग भारत में ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम बन चुका है और प्रॉब्लम बढ़ते ही जा रहा है। ऐसा नहीं है कि प्रॉब्लम का कोई सोल्यूशन मिलने वाला। बहुत सारे लोग जो ये पॉडकास्ट देख रहे हैं उनको diabetes हो चुका है और बहुत सारे लोगों को डेफिनेटली होने वाला है बेस्ड ऑन करंट लाइफस्टाइल्स।
और आई विल ऐड here, और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको है लेकिन मालूम नहीं है कि आज उनको diabetes है।
अच्छा।
ये बहुत बड़ा नंबर है, which is the hidden part of the pyramid. जो आइसबर्ग अपन बोलते हैं ना कि भाई पानी के बाहर जो दिख रहा है, जो पानी के नीचे है वो बहुत बड़ा एक नंबर है जो मालूम नहीं, चूँकि किसी ने चेक ही नहीं किया, आज तक मौका ही नहीं मिला चेक करने का।
हम्म।
एंड diabetes इज़ एसिम्टोमेटिक, मतलब कि उससे कोई आपको सिम्टम्स नहीं होंगे, कोई तकलीफ नहीं होगी शुरुआत में। That is a very very big problem. अगर मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल दूँ, अगर आप आज को आज आपका शुगर बढ़ जाए और पैर में दुखने लगे या तकलीफ हो, आप आज ही कल डॉक्टर के पास जाएंगे कि भाई पैर में दर्द क्यों हो रहा है, आप मेरे टेस्ट कीजिए, मुझे ठीक कीजिए। बट अगर शुगर धीरे धीरे जो बढ़ता जा रहा है, शुगर जो सौ है, डेढ़ सौ है, दो सौ हो रहा है और आपको कोई तकलीफ ना हो, तो आप डॉक्टर के पास जाएंगे कि नहीं, क्योंकि कुछ मालूम ही नहीं है आपके हिसाब से तो सारा काम चल रहा है, अपन फिट एंड फाइन है। ये diabetes का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि एसिम्टोमेटिक है, इसलिए इसको साइलेंट किलर बोलते हैं कि भाई चुपचाप अपना काम करते रहता है, डैमेज आँख पे, हार्ट पे, किडनी पे, एंड एक फाइन दिन अपने को बताएगा कि भाई अचानक से अपन कितने पेशेंट देखते हैं कि हम लोग हॉस्पिटल में कि भाई हार्ट अटैक हो गया, रात को दो बजे पेशेंट आया, शुगर जब हमने चेक की तीन सौ शुगर है, पेशेंट बोल रहा है भाई मुझे diabetes है ही नहीं। एच बी वन सी जो एक तीन महीने का एवरेज टेस्ट है, आगे अपन बात करेंगे उस बारे में, वहाँ उन्होंने कहा, हमने H B one C test कराया, नौ आ गया। अब नौ एक दिन में एक रात में नहीं होता है, it takes a few months, कुछ महीने लग जाते हैं, साल लग जाते हैं नौ होने में। ये एक बड़ा प्रॉब्लम है कि लोगों को मालूम ही नहीं है diabetes है।
पर उन कुछ महीनों से पहले, कुछ सालों से पहले क्या होता है उनकी लाइफ में कि diabetes हो जाता है किसी को?
यस, ये बहुत अच्छा प्रश्न है। तो ये शुरुआत बहुत जल्दी होती है। आजकल हम देख रहे हैं, चलिए अपन लॉकडाउन की बात करते हैं।
जी।
लॉकडाउन में हम सबका खाना पीने में बदलाव आया है। आप देखेंगे अलग अलग जो स्विगी जोमेटो की अपन बात करते हैं, लोगों की ऑर्डरिंग काफ़ी बढ़ गई है, बाहर का खाना काफ़ी बढ़ गया है। मैं एक एग्जांपल दूंगा मैं, एक, एक बच्चा मेरे पास, एक जो पिताजी हैं वो मेरे पेशेंट हैं, मतलब उन्होंने उनके बेटे को उन्होंने नोटिस किया कि भाई रात को बार बार बच्चा उनका टॉयलेट जा रहा है, पेशाब जा रहा है। उनको याद आया कि भाई जब मुझे दस साल पहले शुगर हुआ था मुझे भी यही सिम्टम होता था। बच्चे की एग्जाम चल रही थी, एग्जाम खत्म होते से ही उन्होंने बच्चे का फास्टिंग पीपी शुगर कराया, डेढ़ सौ ढाई सौ के लेवल पे आया। अठारह साल के बच्चे की बात कर रहा हूँ मैं।
नॉर्मल लेवल क्या होता है?
नॉर्मल फास्टिंग शुगर आज की तारीख में अगर हम नंबर्स की बात करें हंड्रेड के नीचे, मतलब कि अप टू नाइन्टी नाइन वो नॉर्मल कहा जाएगा। सौ से एक सौ पच्चीस तक there is something called as pre diabetes, मतलब आप ना नॉर्मल है ना आप diabetes के उसमें आए हैं, इस बीच में एक चीज़ क्रिएट की गई है प्री diabetes. तो ये प्री diabetes एक बहुत, और ये टर्म ही इसलिए लाया गया है जो डब्ल्यू एच ओ और अमेरिकन diabetes एसोसिएशन जो ये सब डिसाइड करते हैं, ये इसलिए लाया गया है कि आपको सतर्क किया जाए, आपको बताया जाए कि भाई आप ये प्री diabetes के लेवल पे आ गए हैं, आप बदलाव कीजिए, नहीं तो आप दो साल तीन साल के अंदर diabetes में आ जाएंगे।
ओके,
तो प्री diabetes और 126 एंड अबव, मतलब 126 फास्टिंग शुगर या उसके ऊपर कितना भी हो, वो हो गया diabetes. ये नंबर्स हैं।
ओके।
तो मैं जो बता रहा था कि उन्होंने जो बच्चे को नोटिस किया कि बार बार रात को पढ़ाई कर रहा है और पेशाब जा रहा है, फिर पानी पी रहा है, पेशाब जा रहा है, तो उनको याद आया कि मेरे समय पे भी मुझे ये वाले सिम्टम्स हुए थे। तो ऐसा नहीं कि हर किसी को असिम्टोमेटिक रहता है, कुछ लोगों को ये सिम्टम्स होते हैं जो अपन बात करेंगे आगे भी, कुछ लोगों को कुछ सिम्टम्स होते हैं। तो उन्होंने अगले दिन ही मुझे फ़ोन किया, अपॉइंटमेंट लिया और अपने बच्चे को मेरे पास लेकर आए शुगर टेस्ट। तो ये डायग्नोज उनके पिताजी ने किया। अगर पिताजी नहीं ध्यान देते कि भाई पेशाब कर रहा है, बच्चा भी नहीं कुछ बताने वाला था, तो कैसे मालूम पड़ता कि शुगर है। कुछ साल निकल जाते हैं, कभी कभी किडनी खराब होती है उसके बाद लोग आते हैं, हार्ट अटैक होने के बाद लोग आते हैं।
बहुत लोगों ने ये diabetes शब्द सुना है पर एग्जैक्टली समझते नहीं कि diabetes होता क्या है। तो आप एक पाँच साल के बच्चे को diabetes के बारे में समझाओगे कैसे? सॉरी यार, आपका पॉडकास्ट का फ्लो तोड़ दिया, पर मैं बस ये कहना चाहता हूँ, firstly thank you for supporting us throughout the years. Secondly, हमने एक नया इनिशिएटिव स्टार्ट किया है जिसका नाम है बियर बाइसेप्स स्किल हाउस। इसकी इंटेंशन ये है कि भारत की अपस्किलिंग जर्नी में हम अपना थोड़ा सा योगदान दे दें। हम लेकर आए हैं आपके लिए कमर्शियल एडिटिंग का कोर्स, क्योंकि ये है बियर बाइसेप्स टीम का कोर स्किल सेट। बहुत सारे अपस्किलिंग कोर्सेज आ रहे हैं, तो at least check out Beer Biceps Skill House, follow our YouTube channel, follow our Instagram page. But for now enjoy this episode of TRS.
तो diabetes सिंपल शब्दों में यह है कि भाई अपने शरीर में शुगर बनता है और शुगर यूटिलाइज हो जाता है, मतलब इस्तेमाल हो जाता है। नॉर्मल जो आदमी है उसमें वो शुगर अपने आप इस्तेमाल हो जाएगा, बॉडी में अपने फैट में, मसल में जाएगा और अपने आप इस्तेमाल हो जाएगा। हम खाना खाते हैं।
तो जब आप कुछ भी खाते हो, चाहे वो नट्स हो, घी, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, कुछ भी, बेसिकली आपकी बॉडी उस चीज़ को ब्रेक डाउन कर देती है और उसे यूज़ करती है।
बिल्कुल सही है,
जो आ, कहते हैं कि अगर आप बॉडी को ब्रेक डाउन करें तो बॉडी के बिल्डिंग ब्लॉक सेल्स होते हैं। उसी तरह किसी भी फूड के बिल्डिंग ब्लॉक्स ग्लूकोज होते हैं, करेक्ट?
बिल्कुल सही,
एकदम अगर आप फूड को break down break down break down करो तो उससे निकल के आता है ग्लूकोज। आपकी बॉडी आपके खाने को ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देती है। यहां तक सही बोल रहा हूं?
बिल्कुल सही, यस।
ओके। अब इसे ग्लूकोज में कन्वर्ट करने के लिए एक हार्मोन की ज़रूरत लगती है जिसका नाम है इंसुलिन। आप प्लीज़ मुझे करेक्ट करो, ये मैं ओके
नहीं, बिल्कुल सही जा रहे हैं आप, सही बोल रहे हैं। इंसुलिन है जिससे ग्लूकोज ब्रेकडाउन होगा और फिर मसल में, फैट में और अलग अलग जगह जहाँ उसको पहुँचना चाहिए, जहाँ इस्तेमाल के लिए ज़रूरी है, वहाँ वो चला जाएगा।
हम्म ओके। तो ये होती है एक नॉर्मल फंक्शनिंग बॉडी जो खाने को ग्लूकोज में ब्रेक डाउन करेगी इंसुलिन के थ्रू, ठीक है। हार्मोन का मतलब है आपकी बॉडी में एक चीज़ होती है जिसकी वजह से कोई और फंक्शन हो जाता है, यानी कि जैसे एक चाबी की वजह से एक ताला खुलता है, उसी तरह हार्मोन्स किसी फंक्शन को क्रिएट करता है। तो इंसुलिन आपके खाने को ब्रेक डाउन करके ग्लूकोज में कन्वर्ट करती है और फिर आपकी बॉडी ग्लूकोज को एनर्जी के लिए यूज करती है। जब आप खाना खा लेते हो आपको एनर्जी मिल जाती है, वही लॉजिक है।
बिल्कुल सही।
पर दो टाइप के diabetes होते हैं, type one diabetes, type two. Type one जेनेटिक केस होता है, मतलब पैदाइशी आपको टाइप वन diabetes हो सकता है?
आ, नहीं, यहाँ थोड़ा सा करेक्ट करूँगा, टाइप वन यंग लोगों में होता है। जेनेटिक मतलब ऐसा नहीं कि पेरेंट्स में से आया है, मतलब टाइप वन बच्चे को है तो ज़रूरी नहीं कि माता पिता में हो।
ओके, अच्छा,
इनफैक्ट जो उसका जेनेटिक कंपोनेंट है माता में है अगर, तो बच्चे में होने के तीन परसेंट चांस ही है।
ओके,
माता पिता दोनों में है तो छः सात परसेंट चांस ही है।
जी।
तो this is basically an auto immune condition. आपके शरीर में ही कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जो इंसुलिन के अगेंस्ट काम करने लग जाते हैं।
पर ये पैदाइशी होता है?
नहीं, पैदाइशी भी हो सकता है नियोनेटल diabetes, बट ये बचपन में भी हो सकता है, ये पंद्रह साल के लोग उम्र में भी आ सकता है, बीस साल पच्चीस साल की उम्र में भी आ सकता है, बट जनरली स्पीकिंग यंग लोगों में होता है।
मत ओके,
ऐसा नहीं कि भाई पैदा हुए और अगले दिन ही diabetes डायग्नोज हो गया, नहीं।
ओके, ओके। जैसे वसीम अकरम को type one diabetes,
He has type 1 diabetes. Lot of celebrities have type 1 diabetes, yes.
और वो भी वो एक एथलीट है, मतलब हेल्दी है, फिर भी टाइप वन diabetes हो गया।
Absolutely. बिल्कुल, उनको टाइप वन diabetes था, मतलब टाइप वन diabetes था, उसके साथ उन्होंने इतना अच्छा करियर किया है।
ओके,
प्रियंका जोनास के जो हस्बैंड हैं, Nick Nick Jonas, he has type one diabetes, he has type one diabetes.
okay,
तो आप देखिए कितना सक्सेसफुल लोग हैं। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिनको ये diabetes है टाइप वन। बट एक चीज़ जो मैसेज मैं यहाँ देना चाहूँगा अपने सुनने वालों को कि diabetes चाहे टाइप वन चाहे टाइप टू, आपके ज़िंदगी में, आपके करियर में कोई चेंज नहीं लाएगा।
जी,
अगर आप सतर्क रहें, अगर आप अपना कंट्रोल अच्छे से करें, अच्छे से डॉक्टर को दिखाएं, जो दवाइयाँ लें, तो ये कोई बदलाव नहीं करेगा और आप सक्सेसफुल हो सकते हैं। ये बहुत बड़ा मैसेज है।
ओके। और टाइप टू diabetes आपके लाइफस्टाइल की वजह से होता है अक्सर या हमेशा?
हमेशा हमेशा this is a lifestyle disease.
हमेशा, Okay, मतलब अगर आपने बॉडी का ख्याल नहीं रखा, खुद का ख्याल नहीं रखा, तो टाइप टू diabetes हो सकता है।
बिल्कुल,
और जब लोग कहते हैं कि यार diabetes हो गया, they actually talking mostly about
type two diabetes, because ninety ninety five percent diabetes जो है वो टाइप टू है। तो अगर अपन कह रहे हैं diabetes है तो अपन टाइप टू की ही बात कर रहे हैं, अनलेस अपन स्पेसिफाई करें कि भाई टाइप वन में ऐसा कुछ हो रहा है।
ओके. तो बेसिकली मान लो आपने जिंदगी भर खुद का ख्याल नहीं रखा, जो मोस्टली diabetes टाइप टू पेशेंट्स में क्या होता है कि आपने बहुत सारे डिजर्ट्स खाए हैं जिंदगी भर, आपका वेट गेन हो चुका है, चावल भर भर के खाया है जिंदगी भर, हमेशा इडली डोसा आप खाते हो, बहुत अल्कोहल पिया है जिंदगी भर, ऐसी नॉटी चीज़ें करी है, तो जिंदगी भर क्या हुआ? मोस्टली चलो हम शुगर्स की बात करें, डिजर्ट की बात करते हैं, राइस की बात करते हैं, तब आपके बॉडी में एक चीज़ है जिसका नाम है पैंक्रियास। पैंक्रियास इंसुलिन प्रोड्यूस करती है। अब जब भी आपको चीनी खा रहे हो, राइस खा रहे हो, दारू पी रहे हो, तो आपका आपके पैंक्रियास थोड़े अलर्ट हो जाते हैं कि यार अच्छा चीनी आ गई, चलो इसे ब्रेक डाउन करना है, चलो इंसुलिन इंक्रीज कर देते हैं। अभी जिंदगी भर आपके पैंक्रियास ने बहुत ज़्यादा काम किया, बहुत ज़्यादा इंसुलिन प्रोड्यूस किया। एट सम पॉइंट आपकी इंसुलिन आपके बॉडी पर काम करना थोड़ा सा बंद कर देती
बिल्कुल बिल्कुल सही है। तो ये आपने बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया कि अपन कुछ खा रहे हैं और पेनक्रियाज जैसे ही शुगर दिखता है वो इंसुलिन प्रोड्यूस करता है।
जी।
अब धीरे धीरे जैसे वजन बढ़ता है, एक्सरसाइज एक्टिविटी हम नहीं करते हैं, और जब हम ऐसी चीज़ें खाते हैं तो शुगर ज़्यादा बढ़ने लगती है। अब शुगर को देख के पेनक्रियाज क्या करेगा, और इंसुलिन प्रोड्यूस करेगा, और बढ़ गई और इंसुलिन प्रोड्यूस करेगा, तो और हाँ
शुगर बढ़ती है क्योंकि या तो आपने हाई शुगर वाला खाना खाया, या तो क्योंकि आप एक्टिविटी कम कर रहे हो वो शुगर को कोई जगह नहीं मिलती जाने को।
सिंपल टर्म्स में बिल्कुल सही है। और इंसुलिन भी अपना काम नहीं कर पा रहा है, इसलिए पेनक्रियास ज़्यादा इंसुलिन प्रोड्यूस कर रहा है।
ओके,
नॉर्मल आदमी में जिस जो अपने सेहत का ध्यान रखेगा, अगर वो दो गुलाब जामुन खा ले आज, मलाई डाल के भी या रबड़ी डाल के भी, तो भी उनका शुगर कंट्रोल हो जाएगा, बिकॉज पेनक्रियास इंसुलिन प्रोड्यूस करेगा, इंसुलिन अपना काम करेगा। diabetes में क्या प्रॉब्लम आ रही है कि वो जो पेनक्रियास जो इंसुलिन प्रोड्यूस कर रहा है वो अपना काम नहीं कर पा रहा है। वो शुगर को बोल रहा है कि भाई आप मसल में जाओ, आप फैट में जाओ, शुगर नहीं जा रहा है।
पर क्यों क्यों इंसुलिन अपना काम नहीं करता?
इसी चीज़ को इंसुलिन रेजिस्टेंस बोलते हैं। इंसुलिन का असर कम हो रहा है बिकॉज ऑफ द अपना वजन बढ़ने की वजह से, एक्सरसाइज एक्टिविटी न होने की वजह से इंसुलिन का असर कम हो रहा है और धीरे धीरे करके पेनक्रियास थक जाता है कि भाई मैं कितना प्रोड्यूस करूं।
ओके हम्म।
इसलिए लोग आप देखेंगे कितनी बार सीरम इंसुलिन टेस्ट करवाते हैं। We are not big fans, मैं सीरम इंसुलिन टेस्ट करवाने का बड़ा फ़ैन नहीं हूँ। मैं अपने पेशेंट्स में सब में नहीं करता हूँ, जहाँ जरूरत हो वहीं करता हूँ इंसुलिन या सी पेप्टाइड। उसका एक कारण है बिकॉज आप जिन diabetes के पेशेंट में करोगे तो उसमें इंसुलिन ज़्यादा आना ही है टाइप टू diabetes में, बिकॉज आपका पेनक्रियास थक चुका है इंसुलिन बना बना के और वो इंसुलिन अपने ब्लड में तैर रहा है सिर्फ, बट काम नहीं कर रहा है। तो शुगर भी हाई है और इंसुलिन भी हाई है।
मतलब
This is insulin resistance.
okay मतलब मान लो अगर आपकी इंसुलिन रेजिस्टेंस हो गई आ, तो आपका इंसुलिन आपके ब्लड स्ट्रीम में चले जाता है। That's the
वैसे वैसे भी जाता है ब्लड स्ट्रीम में, तो वैसे भी जा रहा है और ब्लड स्ट्रीम में जाके वो अपना काम करता है। खून भी, अरे शुगर भी तो ब्लड में ही है, तो वहाँ जो ब्लड में शुगर जो तैर रहा है उसको बोलेगा कि चलो तुम भाई मसल में जाओ या तुम फैट में जाओ, ब्लड को खाली करो, ब्लड शुगर नहीं बढ़ना चाहिए।
okay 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 okay
तो शुगर सुनता ही नहीं है, डीट हो गया एकदम से, बिकॉज अपन ने शरीर को ऐसा बना दिया है कि शुगर भी बढ़ते जा रहा है बट इंसुलिन को अपना काम नहीं करने दे रहा है।
hmm hmm
इंसुलिन रेजिस्टेंस को इस तरह से हम समझा सकते हैं।
hmm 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 ओके, इट्स लाइक मान लो पैनक्रियाज एक गन की तरह होती है और जिंदगी में अगर आपने उस गन को बहुत ज़्यादा अब्यूज़ किया तो उस गन की फायरिंग थोड़ी कम हो जाती है।
फायरिंग तो इनफैक्ट नहीं, फायरिंग बढ़ रही है, गोलियां ज़्यादा निकल रही हैं, बट वो गोली टारगेट पे नहीं जा रही है।
<laughs> ओके,
फायरिंग बढ़ गई है बिकॉज जितनी जितने बदमाश लोग घूम रहे हैं, समझो शुगर है तो उसको फायर करना है अपने को, तो पेनक्रियास तो फायरिंग कर रहा है बट गोली जगह पे नहीं लग रही है, तो बदमाश लोग भी बढ़ते जा रहे हैं और गोलियां भी बढ़ती जा रही हैं।
मैं एक्चुअली समझने की कोशिश कर रहा हूँ इन मोर डिटेल।
यस,
तो नॉर्मली एक हेल्दी इंसान में, मैं काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हूँ, एलिजिबल भी हूँ, सिंगल भी हूँ, in case you want to set me up, <laughs> पर uh, मैं हेल्दी हूँ, एक्टिव लाइफस्टाइल है मेरी, बट आई लाइक फूड, तो आई एंड अप ईटिंग बाहर का खाना कभी कभी।
डेफिनेटली।
पर क्योंकि मैं एक्सरसाइज कर रहा हूँ तो मान लो कल जाके अगर मैंने पाव भाजी भी खाई तो वो पाव भाजी, वो ब्रेड, वो आलू मेरे पेट में जाकर डाइजेस्ट होगा, उससे जो शुगर निकलेगा मेरे ब्लड स्ट्रीम में चला जाएगा। पर क्योंकि मेरी इंसुलिन रेजिस्टेंस नॉर्मली है, insulin sensitivity, insulin resistance normally है, इसलिए वो आलू और वो ब्रेड मेरे ब्लड स्ट्रीम में ज़्यादा अच्छे से यूटिलाइज होगा।
हम्म
क्योंकि मैं फुटबॉल भी खेल रहा हूँ तो उसमें एनर्जी लगती है, मैं पॉडकास्ट में फोकस कर रहा हूँ उसमें एनर्जी लगती है वगैरह। अगर एक अनहेल्दी इंसान जो एक्सरसाइज नहीं करता और जिसने ज़िंदगी भर बहुत डिजर्ट खाया है सपोज, या अल्कोहल पिया है, उसकी बॉडी उसी पाव भाजी को अलग तरीके से डाइजेस्ट करेगी। तो जब वो ब्रेड ब्रेक डाउन होगा पेट में इनटू शुगर, वो शुगर ब्लड स्ट्रीम में जाएगी, अभी यहाँ मेरी बॉडी में, अब मैं एक हेल्दी इंसान हूँ, वो शुगर मेरी ब्लड स्ट्रीम में ब्रेक डाउन होती है इंसुलिन की वजह से, उसकी ब्लड स्ट्रीम में क्योंकि उसके पैनक्रियाज थक गए हैं जिंदगी भर के अब्यूज की वजह से, वो शुगर तैरती जाएगी। करेक्ट एक्सप्लेनेशन?
बिल्कुल बिल्कुल सही है, क्योंकि जैसे ही शुगर दिखेगी, अपन ने पाव भाजी खाई, अपन ने कुछ एक डेजर्ट भी लिया, पेनक्रियास तो एक्टिव हो जाएगा कि भाई शुगर निकालो, अरे इंसुलिन बनाओ, और इंसुलिन बनेगा वो उसकी शुगर को सही जगह पे पुश नहीं कर पाएगा।
जी।
सही जगह मतलब मसल है, फैट है, वहाँ पे इंसुलिन का काम है कि शुगर को डाले, वो डाल नहीं पाएगा। तो जब उनमें आप खाने के बाद आप चेक करेंगे पाव भाजी के बाद 200 आ रही है शुगर, 250 आ रही है, पौने तीन सौ आ रही है, 300 आ रही है। और आपके जैसा आपने बताया कि आप एकदम हेल्दी हैं, फिट हैं, आपके इसमें करेंगे तो आपके 140, 150 के ऊपर शायद नहीं जाएगी, 140 के ऊपर भी नहीं जाएगी खाने के बाद की, जो कि नॉर्मल शुगर है खाने के 2 घंटे बाद में, लेस देन 140।
ओके। जो इंसुलिन का पर्पस है, इट्स बेसिकली वो जो शुगर या ग्लूकोज आपके ब्लड स्ट्रीम में तैर रहा है उसको आपके बॉडी के हर सेल में कैसे भेजते हैं, वो इंसुलिन का पर्पस है।
हम्म, हम्म, हम्म। उसको सही जगह पे पहुंचाना जहां उसका काम हो जाए।
ओके, मतलब आपके बॉडी में सेल्स होते हैं, हड्डी के सेल्स होते हैं, स्किन, जो भी एटसेट्रा, अगर उनमें एनर्जी, उनमें पेट्रोल पहुंचाना है, वो होता है इंसुलिन का काम।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल सही है।
ओके, अभी एक एक्सट्रीम डायबिटिक पेशेंट के केस के बारे में बात करते हैं ज़्यादा समझने के लिए। तो मान लो किसी को बहुत इंटेंस diabetes हो गई है, वर्स्ट केस, तो फिर क्या होता है? फिर आपकी बॉडी उस शुगर को कैसे यूज कर पाती है?
अब वहाँ पे ऐसा होता है कि बॉडी यूज़ ही नहीं कर पाती है। तो आप ध्यान देंगे कि जिनको शुगर 300-400 होती है, उनके जब मैंने एसिम्टोमेटिक की बात की थी कि भाई सिम्टम नहीं होते, जब इतनी ज़्यादा शुगर रहे और कुछ समय के लिए रहे, 6 महीने साल भर के लिए, उनमें सिम्टम्स आते हैं।
जी। हम्म।
सिम्टम्स क्या होते हैं? बहुत भूख लगना, बहुत प्यास लगना। तो आप देखेंगे भाई शुगर 400 है लेकिन इसको भूख लग रही है।
क्योंकि आपकी बॉडी आपके दिमाग को ये कह रही है कि यार मुझे एनर्जी नहीं मिल रही, पेट्रोल ही नहीं मिल रहा।
एग्जैक्टली, बिकॉज शुगर भी नहीं पहुंचा पा रही है, शुगर बड़ी होने के बाद भी, क्योंकि इंसुलिन अपना काम नहीं कर पा रहा है, तो वो फिर वो खाते बहुत हैं, तो वो diabetes का सिम्टम है।
जी।
प्यास लगना, भूख लगना, बार बार पेशाब आना, पेशाब आएगी फिर प्यास लगेगी, फिर पानी पियेंगे।
पर पेशाब क्यों आता है इतना?
पेशाब इसलिए आता है कि नॉर्मल शब्दों में बॉडी का एक तरीका है, जब शुगर मेरी 180 के ऊपर हो जाती है, किडनी का एक थ्रेशोल्ड होता है, हमारी जो किडनी है उसका एक थ्रेशोल्ड होता है कि भाई 180-200 के ऊपर जब शुगर जाए, किडनी पेशाब के माध्यम से शुगर बाहर निकालती है।
अच्छा।
इसलिए आप देखेंगे भाई मेरी रिपोर्ट आई पेशाब की शुगर प्लस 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 आ गया। वो क्यों आया?
गॉड।
क्योंकि पेशाब में शुगर निकल रही है, शरीर आपका निकाल रहा है, क्योंकि उतनी शरीर खून में उतना सहन नहीं कर पा रही शुगर, तो शरीर अपना काम करने की कोशिश कर रहा है कि पेशाब के माध्यम से निकाल रहा है, बट उसके साथ फ्लूइड निकलता है, पानी निकलता है, फिर क्या होगा?
हम्म।
प्यास लगेगी, सिग्नल जाएगा भाई पानी पियो, पानी पियेंगे और पेशाब आएगी,
मतलब आपका एक्सक्रीशन का सिस्टम ये सोचा कि यार इतना ज़्यादा शुगर कैसे, चलो निकालो इसे, और एक्चुअली आपके बॉडी से ही पानी खींच कर पेशाब में फेंक देती है।
निकालो, एब्सोल्युटली। और जब पानी निकलेगा तो आपको जुबान सूखेगी, मुंह सूखेगा। लोग बोलते हैं सर गला इतना सूख जाता है। पेशेंट जो मेरे सामने बैठते हैं, एच बी वन सी बारह तेरह जो एक रिपोर्ट होती है शुगर की, बढ़ी हुई शुगर की, तो बोलते हैं सर इतनी प्यास लगती है सर पूरा गला सूख जाता है और मैं आधा आधा लीटर पानी पी जाता हूँ। रात को दिन लोगों को 4-5 बार पेशाब के लिए जाना पड़ता है, आप इमेजिन कीजिए। तो नींद भी खराब होती है, उससे थकान होती है, सारे सिम्टम्स रिलेटेड हैं diabetes के। तो जब हम ये डिस्कस करेंगे मैं और बताऊंगा, but this is the cycle.
हम्म। दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर, चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।